कोरोना काल में आयुष चिकित्सक वेतन कटौती से नाराज हैं। उनकी माने तो कोरोना वॉरियर्स जहां छह महीने से अधिक समय से दिन रात जी जान से कोविड 19 ड्यूटी में लगे हैं, वहीं राज्य सरकार उन्हें प्रोत्साहन भत्ता देने के बजाय छह महीने से प्रतिमाह उनके वेतन से एक दिन के वेतन की कटौती करने में लगी हुई है, जिसका वो पुरजोर विरोध कर रहे हैं। राजकीय आयुर्वेद एवं यूनानी चिकित्सा सेवा संघ उत्तराखंड के प्रदेश मीडिया प्रभारी ने वेतन कटौती को अनुचित और आयुष चिकित्सकों के मनोबल को कम करने वाला बताया। उनकी माने तो बेहतर होता कि उसके उलट सरकार वेतन कटौती करने के बजाय आयुष चिकित्सकों को प्रोत्साहन भत्ता देकर उनका मनोबल बढ़ाने का काम करती।
आयुष चिकित्सकों द्वारा उत्तराखंड सरकार से सामने दो मुख्य मांगे रखी गई हैं। एक तो एक दिन की वेतन कटौती वापस लेकर उन्हें एक माह के वेतन के बराबर प्रोत्साहन भत्ता दिया जाए। दूसरा, आयुष चिकित्सकों की बहुप्रतीक्षित डीएसईपी की मांग शीघ्रातिशीघ्र पूरी की जाए।
वहीं भारतीय चिकित्सा परिषद के सदस्य डॉक्टर नावेद आजम का कहना है कि एलोपैथिक डॉक्टर को मुख्यमंत्री ने आश्वासन दिया कि उनके वेतन की कटौती नहीं होगी, जबकि आयुष डॉक्टर एलोपैथिक डॉक्टर के साथ कंधे से कंधा मिलाकर काम कर रहे हैं। इसके बावजूद भी उनके वेतन में कटौती की जा रही है, जो कि गलत है।
वेतन कटौती के लिए जो सबसे ज़्यादा मामले सामने आ रहा है वो ये है कि एलोपैथ का जो वेतन कटौती है उसे माननीय मुख्यमंत्री द्वारा आश्वासन दिया गया है कि वो कटौती नहीं होगी, मगर जो हमारा आयुष के डॉक्टर्स हैं उनके वेतन कटौती के लिए अब तक कोई आश्वासन तो छोड़िए, उसके लिए कुछ बात नहीं कही गई है। जो आयुष डॉक्टर्स हैं वो एलोपैथ के साथ में कंधे से कंधा मिलाकर काम कर रहे हैं। यहाँ तक कि मैं समझता हूँ कि 95 परसेंट जो हमारे आयुष डॉक्टर्स हैं वो हमारे कोविड केयर सेंटर या आइसोलेशन या जो बॉर्डर पे स्क्रीनिंग हो रही है उसमें कार्यरत हैं।
वहीं आयुष चिकित्सकों की बहुप्रतीक्षित डीपीसी की मांग भी अभी तक सरकार पूरी नहीं कर पाई है। इस तरह से आयुष प्रदेश में सरकार द्वारा आयुष चिकित्सकों की उपेक्षा करना दुर्भाग्यपूर्ण है। आयुष डॉक्टरों का कहना है कि सरकार को इस बारे में सोचना होगा, नहीं तो आयुष डॉक्टर आंदोलन करने को मजबूर होंगे, जिसकी जिम्मेदारी सरकार की होगी। पंजाब केसरी टीवी के लिए Dehradun से कुलदीप रावत की रिपोर्ट।